नमस्कार किसान भाईयू आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्रो नेक्स्ट में स्वागत है जहां पर आपको क्रिश्री सम्बंदे जानकारी उपलप्त करवाई जाती है आज हम बात करेंगे चिली फसल के रस चूचने वाले कीट थिप्स के बारे में के अंडे छोटे और सफेध होते हैं अब सराय और व्यसक छोटे नाजुक और पीले भूरे रंके होते हैं सबसे पहले कोमल पत्तियों और बढ़ती हुई टैनियों पर प्रकोब दिखाई देता है और धीरे धीरे परितिती बिगणने पर कलियों और फूलों पर भी प्रकोब दिखाई देता है और अंथ में ओधा या पत्ता मुढ़ जाकर मढ़ जाता है मिर्च और प्याज मिशित फसलों का पालन ना करें आस-पास की खर पतवारों को नियंद्रित करें क्योंकि यह थ्रिप्स को रहने के लिए सही वातावरण देती है दो सो पच्चिस से तीन सो ग्राम प्रती हेक्टेर थाइकलोपरिड पांच सो लीटर पानी में मिलाकर या पजास से सो ग्राम प्रती हेक्टेर एसिटामाइपरिड पांच सो से छे सो लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करने से अच्छे परिणाम देखने को मिलते हैं अगर आपको यह जानकारी उपियोगी लगी तो इस वीडियो को लाइक एवम शेयर अवश्या करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें धन्यवाद